नमस्कार, Des Ki Baat पे हाजिर है। आज से आईपीसी की जगह भारतीय न्याय संहिता लागू हो गई है। भारतीय न्याय संहिता, नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय साक्ष्य अधिनियम हमारे कानूनों के नाम हैं। धाराएं भी बदल गई हैं। तो कुछ अहम बदलावों पर नजर डाल लेते हैं। आ, कोई भी नागरिक अपराध के सिलसिले में कहीं भी जीरो एफआईआर करा सकेगा। नब्बे दिन में पीड़ित को केस का अपडेट होगा। सुनवाई में दो से अधिक स्थगन नहीं होंगे। कई वर्गों को थाने जाने से छूट रहेगी। महिलाएं पंद्रह वर्ष से कम और साठ वर्ष से अधिक वालों को छूट रहेगी। तो महिलाओं और बच्चों से जुड़े अपराधों को अब धारा तिरसठ और निन्यानवे में रखा गया है। बलात्कार जैसे अपराध पर पहले न्यूनतम सज़ा सात साल थी, अब न्यूनतम सज़ा दस साल हो गई है। नाबालिग से बलात्कार पर पहले न्यूनतम सज़ा दस, दस वर्ष थी, अब न्यूनतम बीस साल हो गई है। सामूहिक बलात्कार पर सजाए मौत का भी प्रावधान है। मॉब लिंचिंग जैसे मामले जब बड़े, हत्या का केस था पहले इस पे, अब न्यूनतम सात साल की सज़ा, फांसी का भी इसमें प्रावधान है। तो महिलाओं, पहले आइए सुन लेते हैं गृह मंत्री ने क्या कहा।
सबसे पहली प्रायोरिटी महिलाओं और बच्चों के अपराध को दी गई है और मैं मानता हूं कि ये करने की बहुत समय से पहले जरूरत थी। एक पूरा अध्याय इसमें जोड़ा गया है जिसमें 35 धाराएं हैं और 13 प्रावधान हैं, जिसमें गैंग रेप के लिए अब 20 साल की सजा या तो कारावास, आजीवन कारावास, नाबालिग के साथ बलात्कार में मौत की सजा, झूठा वादा पहचान छिपाकर शोषण करने वालों के लिए भी अलग से अपराध बनाया गया है। पहले Supreme Court के जजमेंट से चलता था। पीड़िता का बयान उसके घर पर महिला अधिकारियों की अधिकारियों की उपस्थिति में और अपने परिजनों की उपस्थिति में लेने का भी प्रावधान किया है और इसके साथ-साथ ऑनलाइन एफआईआर की व्यवस्था से भी ढेर सारी उत्पीड़न का सामना कर रही महिला एम्बेरसमेंट से बच पाएगी।
और इस पर अधिक गहराई से समझने के लिए हमारे साथ हैं एडवोकेट विराग गुप्ता। तो महिला, विराग जी नमस्कार। जो महिलाओं से जुड़े अपराध हैं, बलात्कार को देख जिस तरह से सजाएं बढ़ा दी गई हैं, नाबालिग के साथ इस मामले को लेकर आप कैसे देख रहे हैं? जो अगर ओवरऑल पिक्चर अगर आप देखें महिलाओं बच्चों से जुड़े हुए, किस तरह की परिस्थिति बनती है?
देखिए, कई अच्छी बातें की गई हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जब निर्भया कांड हुआ था तो निर्भया कांड के बाद भी कानून में सख्ती लाई गई थी और समाज शास्त्रियों का मानना है कि सिर्फ कानून में सख्ती से ही आप अपराधों को नहीं खत्म कर सकते हैं। लेकिन तीन चार अच्छी बातें जो और नई बातें मुझे दिख रही हैं कि लड़के और लड़की की उम्र का फर्क अब 18-16 साल की बजाय दोनों को 18 साल कर दिया गया है। दूसरा, महिलाओं से जुड़े मामलों में महिला जजों, महिला पुलिस की भूमिका को सुनिश्चित कर दिया गया है। मेडिकल रिपोर्ट का समय सुनिश्चित कर दिया गया है। विटनेस प्रोटेक्शन की बात की गई है। क्लोजर रिपोर्ट बगैर कंप्लेनेंट के सहमति के नहीं फाइनल हो पाएगी और घर में भी पुलिस को एक महिलाओं के साथ अपराध वाले मामलों में घर में भी जाकर के उनकी मदद करनी होगी। तो ये एक महिला फ्रेंडली कानून है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन इसका फील्ड में कितना असर होगा, इसमें कितना लाभ होगा, ये अभी देखना चाहिए।
बिल्कुल। दू, दूसरा सवाल ये भी आ रहा था, जो अपराध हैं, अगर बड़े अपराध कर लें, छोटे अपराध देख लें, मैं गृह मंत्री को बेल के बारे में भी सुन रही थी कहते हुए, उसमें भी कुछ बदलाव अहम किए गए हैं, कोर्ट पर निर्भर नहीं होगा, होना होगा। किस तरह से ज़मीनी हालात बन रहे हैं अब?
देखिए, अगर इस कानून के मोटे तौर पे तीन पहलू हैं। पहला पहलू ये है कि जो छोटे-छोटे अपराध हैं उनमें जैसे बोला गया है कि गिरफ्तारी बगैर, जो तीन साल से कम सजा वाले मामले हैं, गिरफ्तारी डिप्टी एसपी की सहमति के बगैर नहीं हो सकती है। या छोटे अपराध हैं तो उन पर कम्युनिटी सर्विस के माध्यम से उसमें पनिशमेंट दे के मामले को खत्म किया जा सकता है। छोटे अपराधों में उसके जल्द ट्रायल की भी व्यवस्था है। बड़े अपराध, संगठित अपराध हैं जैसे आतंकवाद है, उनको पहली बार परिभाषित किया गया है। और तीसरा जो सबसे बड़ा पहलू है कि डिजिटलाइजेशन पर पूरा जोर है। ऐप के माध्यम से इसमें कंप्लेंट भी हो सकती है, उसमें सर्च सीजर सारी चीजों की जानकारी चाहिए पड़ेगी, लोगों को भी जानकारी मिलेगी। एक एएसआई स्तर का अधिकारी है जो लोगों को सारी जानकारियां देगा। तो ये एक ऐसी व्यवस्था है जहां पर एफआईआर भी लोगों को मिलेगी, चौदह दिन के भीतर कंप्लेनेंट और एक्यूज दोनों को सारे कागज, चार्जशीट वगैरह देने के बारे में कानून है। ये बहुत सारी बातें की गई हैं जिनमें से बहुत सारी चीजें आम जनता के लिए फ्रेंडली हैं।
जी
लेकिन हमें आज की एक खबर देखने की जरूरत है कि दिल्ली में इस कानून के तहत जो पहली एफआईआर दर्ज हुई है वो एक स्ट्रीट वेंडर के खिलाफ हुई है। और स्ट्रीट वेंडर के खिलाफ
हाँ, वो भी शायद बदल दी गई सर, वो भी बदल दी गई। लेकिन मुझे आपसे पूछना है, अब 2027 तक कहा जा रहा है कि कंप्यूटरीकरण हो जाएगा, और जिस तरह से आपने महिलाओं के अपराधों पे बोला कि तमाम चीज़ें दी जाएंगी, एक सुनिश्चित कर दी जाएगी कि कब अपराध हो, ये महिला पुलिसकर्मी हो साथ में, लेकिन ज़मीन पर एकदम कैसे हालात बदल सकते हैं, ये एक सवाल है। उसके लिए कितना टाइम पीरियड चाहिए होगा, क्योंकि हमारे पुलिस वाले जो हैं, हमारे जो वकील वर्ग हैं, उनको तो नए धाराएं, नए नाम सब सीखने होंगे।
और लेकिन आम ज़मीन पर किस तरह से कितना जल्दी आप सुधार देखते हैं हो सकता है?
देखिए निधि जी, बहुत सारी बातें हो गई हैं। इसका एक महत्वपूर्ण पहलू है कि समवर्ती सूची का कानून है जिसमें राज्यों की भी भूमिका है और जिला अदालतें हाईकोर्ट के अंडर में काम करती हैं, जिसके लिए इंफ्रा राज्य देते हैं। इसके दो तीन मैं आंकड़े दे दूं कि राज्यों में लगभग जिला अदालतों में 5850 जिला अदालतों के पद खाली हैं क्योंकि कोर्ट रूम नहीं है, उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। इसी तरीके से जो पुलिस थाने हैं और पुलिस थाने में जितना भी उनका जो नेटवर्क है, सॉफ्टवेयर है और जिसकी तरह से एनसीआरबी जुड़ा है, उसके लिए राज्यों को ही करना है। पुलिस को जितने भी, क्योंकि इसमें एक महत्वपूर्ण चीज है, मैं इस इंपॉर्टेंट बात पर डिस्कशन चाहता हूं। ऐप में सारी जानकारियां रहेंगी, ऐप में सारे एविडेंसेस रहेंगे और ऐप का डेटा क्लाउड में रहेगा। ये बड़े संगीन किस्म का डेटा है जिसमें क्राइम सीन भी रहेगा, जिसमें कंप्लेनेंट और एक्यूज सारे उनके बयान रहेंगे। अगर वो डेटा कहीं से लीक हो गया और उस डेटा का दुरुपयोग हुआ, क्योंकि अभी तक सारे कागज में रहते थे और ये मोबाइल फोन सारे लोगों के पास, पुलिस अधिकारियों के पास नहीं रहते हैं, वो निजी अपने मोबाइल फोन से, क्योंकि स्मार्टफोन ऑफिशियली सारे अधिकारियों को नहीं दिए गए हैं, तो उस अपने निजी फोन से जब उस डेटा को जब ऑन उसको रखेंगे, डिजिटल रिकॉर्ड में रखेंगे, उसकी सुरक्षा कितनी होगी? मुझे लग रहा है कि ये एक गंभीर विषय है, क्योंकि राज्यों में थानों की स्थिति क्या है। इसलिए इस पूरे कानून में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, आज की तारीख में भारत में लगभग 5.13 करोड़ मामले लंबित हैं, जिनमें से 3.59 करोड़ मामले आपराधिक मुकदमे हैं।
जी। जी।
इनमें अधिकांश वो लोग जेलों में बंद हैं जिनके पास अपने मुकदमे लड़ने के लिए, सही पैरवी करने के लिए वकील नहीं है। इन कानूनों को में जो जल्द ट्रायल के बारे में, जल्द फैसले के बारे में जो नियम बनाए गए हैं, उन नियमों का पालन नहीं हो, इसके लिए पुलिस अधिकारियों को या जजों के खिलाफ दंड देने के लिए कोई व्यवस्था नहीं है।
जी।
भारत में टाट की कोई व्यवस्था नहीं है कि अगर किसी के खिलाफ गलत एफआईआर आज हो जाए, अगर किसी को गलत तरीके से जेल में रखा जाए, तो उसके खिलाफ उसको कैसे मुआवजा मिलेगा। मुझे लग रहा है जब तक ये बंदिशें नहीं होंगी, कानून का अमल होना मुश्किल है।
बिल्कुल, लेकिन एक कोशिश है, नई कोशिश है, नए कानून सामने आ गए हैं, बदलाव किए गए, लेकिन अभी बहुत कुछ काम होना बाकी है। आप हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद विराग जी। और अब तीन आपराधिक कानूनों पर पूर्व एएसजी और जाने माने क्रिमिनल लॉयर सिद्धार्थ लूथरा से बात की है हमारे सहयोगी आशीष भार्गव ने।
तीन नए आपराधिक कानून देश में लागू हो गए हैं और हम देखते थे पहले कहा जाता था क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, यानी सिर्फ अपराधी को न्याय देने की बात होती थी, विक्टिम की ज़्यादा पूछ नहीं थी। सरकार कह रही है कि ये अब न्याय की तरफ बढ़ गए हैं, भारतीय न्याय संहिता। हमारे साथ टॉप क्रिमिनल लॉयर हैं सर सिद्धार्थ लूथरा साहब। सर, बैलेंसिंग कहीं ना कहीं हुई है, मतलब किस तरीके से आप, अगर हम आम लोगों को समझाएं, एक आम आदमी क्रिमिनल केस में चाहे वो शिकायत करता हो, चाहे उसके खिलाफ कोई घटना हुई हो, पीड़ित हो, उसको क्या-क्या फ़ायदे यहाँ पर, पांच फ़ायदे आप हमें बता पाएँ हम लोगों के लिए।
जी। पहला कि आपको एफआईआर की कॉपी मिलेगी, दूसरा कि पीड़ित को एफआईआर की कॉपी मिलेगी, दूसरा कि आपको नब्बे दिन में पता लगेगा कि तफ्तीश कहाँ तक पहुँची, तीसरा कि आपकी सुनवाई होगी, चौथा कि अब जो इन्वेस्टिगेशन तफ्तीश है वो जल्दी जल्द होगी, फर्दर इन्वेस्टिगेशन 45 दिन के अंदर होनी होगी, चौथा जजमेंट जल्दी आएगी, पांचवा जो ट्रायल है उसमें दो से ज़्यादा एडजर्नमेंट नहीं मिलेगी।
जी, और एफआईआर के लिए कहा गया कि आप ज़ीरो एफआईआर कहीं से भी आप ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करा सकते हैं। ये, ये जो है लोगों को इससे क्या फ़ायदा आपको लगता होगा?
जी देखिए, पहले ये होता था कि जहाँ किसी को, अगर मैं दिल्ली में हूँ और मेरे साथ लेट से कहीं क्राइम गाज़ियाबाद में हुआ है और मैं दिल्ली भाग के आया हूँ, तो मुझे उस जगह नहीं जाना जहाँ जुर्म हुआ है। मैं यहाँ भी एफआईआर दर्ज कराने में यहाँ मुश्किल होती थी, दिल्ली पुलिस कहती थी हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं है, पर आप एफआईआर यहाँ दर्ज करा दोगे और बाद में ट्रांसफ़र हो जाएगा।
जी आ, सर, एक बड़ा सवाल ये है कि आ, हम हम लोग बात भी करते हैं इस बारे में, अदालतों में बोझ पहले से बहुत ज़्यादा है, संसाधनों में, इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं है। देश में 140 करोड़ जनता है और टॉप टू बॉटम यानी Supreme Court से लेकर ट्रायल कोर्ट तक जजेस की संख्या बीस हज़ार है, लेकिन आज तक वो बीस हज़ार कभी पूरे नहीं हुए। हाई कोर्ट में इतनी सारी वैकेंसी है। जब आपके पास सारे संसाधन वही हैं, कोई भी नया इंफ्रास्ट्रक्चर आपने दिया नहीं है। डिजिटलाइज डिजिटलाइजेशन की हम बात करते हैं, समन इलेक्ट्रॉनिक आप जाएंगे, ये अच्छी बात है, वो सबके पास हैं, वो सब चले जाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं ये नहीं लगता है कि ये जो चीज़ें हैं, फोरेंसिक लैब नहीं है, आप फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन की बात करते हैं, कंप्लीट ट्रेनिंग जो वो बहुत कम है पुलिस की, तो ये कहीं ना कहीं चुनौती भरा रहेगा, यानी एक्चुअल से फैक्चुअल तक पहुंचने में वक्त लग सकता है इन सब चीज़ों के लिए।
देखिए, पहली चीज़ मैं बताऊं, डिजिटल पे तो इन्होंने काफ़ी काम किया है, फोरेंसिक्स पे हाँ कमी है, उसको इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना पड़ेगा, अदालतें बढ़ानी पड़ेंगी, न्यायालय बढ़ाने पड़ेंगे, जज बनाने पड़ेंगे, कोर्ट कॉम्प्लेक्स बनाने पड़ेंगे। लेकिन इसके साथ कोशिश की गई है कि video conference trial, video conference evidence, formal witnesses की एविडेंस, इन सब को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से किया जाए। वो जो समय बचेगा वो कुछ तो फ़ायदा देगा। हाँ, इंफ्रास्ट्रक्चर के बगैर कुछ नहीं हो सकता। रह गई दूसरी चीज़, मैं ये मानता हूँ कि ट्रेनिंग काफ़ी हद तक अलग अलग जगह हुई है, मुझे भी पता है क्योंकि मैं भी जुडिशल अकेडमीज़ में जाके लेक्चर लेता रहा हूँ और पुलिस अकेडमीज़ में भी ट्रेनिंग हो रही है और कई महीनों से हो रही है।
जी जी।
देखिए, कानून सबसे बड़ी चीज़ ये है मतमून के कानून जो है अस्सी प्रतिशत पुराने कानून ही है, तो जो पुराने प्रेसिडेंट जजमेंट्स हैं वो ही हैं। बीस परसेंट का काम हमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और उसी पे इंटरप्रिटेशन आएगी, और जब भी कोई नया कानून आता है इस पर काम करना पड़ता है। हाँ, मेरी उम्मीद है कि अब भारत सरकार को जुडिशरी के साथ बात करके जजेस की जनसंख्या बढ़ानी पड़ेगी और जजेस को ट्रेनिंग देके छः महीने के अंदर या तीन महीने के अंदर जजेस छः महीने के अंदर अपॉइंटमेंट करके ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, क्योंकि जब तक अदालतें नहीं हैं तो वो दो दो एडजर्नमेंट्स की टाइमलाइन को मेंटेन करना तो कोई फ़ायदा नहीं है। अगर पुलिस अफसर नहीं है तो तफ्तीशें कैसे जल्दी हो पाएंगी।
पश्चिम बंगाल के उत्तर दिनाजपुर में एक लड़के और महिला की बेरहमी से पिटाई के वायरल वीडियो की अब तृणमूल कांग्रेस ने भी निंदा की है। पिटाई करने वाले का नाम तजमुल बताया गया है। वीडियो में कैंगरू कोर्ट स्टाइल में सड़क पर इंसाफ के नाम पर पिटाई की घोर आलोचना हर तरफ से हुई। मामला तब ज्यादा भड़का जब स्थानीय विधायक ने महिला पर ही असामाजिक तत्वों से मिलीभगत का आरोप लगा दिया। हालांकि विधायक ने कहा कि जो हुआ वो गलत है और साफ किया कि पीटने वाला तृणमूल का सदस्य नहीं है। उन्होंने कहा बीजेपी ने आरोपी को तृणमूल का करीबी बताया था। उधर बंगाल की इस घटना पर जेपी नड्डा ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि पश्चिम बंगाल से एक भयावह वीडियो सामने आया है जो उस क्रूरता की याद दिलाता है जो केवल तर्कों में मौजूद है। मामले को बदतर बनाने के लिए टीएमसी काडर और विधायक इस कृत्य को उचित ठहरा रहे हैं, चाहे संदेश खाली हो, उत्तर दिनाजपुर हो या कोई अन्य स्थान। दीदी का पश्चिम बंगाल महिलाओं के लिए असुरक्षित है। वहीं सीपीआईएम के पूर्व सांसद मोहम्मद सलीम ने इस वीडियो को शेयर कर ट्वीट किया है कि ये कैंगरू कोर्ट से भी बदतर है। तृणमूल कांग्रेस का गुंडा, जिसे जेसीई के नाम से भी जाना जाता है, वो खुद मौके पर सुनवाई करके सजा देता है। ये ममता के शासन में बुलडोजर न्याय का उदाहरण है। चुपड़ा में बंगाल पुलिस की निगरानी में तृणमूल ऐसे शासन कर रही है। ताजमुल स्थानीय लेफ्ट नेता मंसूर आलम की हत्या के मामले में भी आरोपी है। और इस सब पर टीएमसी के प्रवक्ता शांतनु सेन ने कहा है, इस पूरी घटना पर उन्होंने सफाई देते हुए कहा है कि उनकी पार्टी इस तरह की घटना का समर्थन नहीं करती और जो कोई भी मामले में दोषी है उसे सख्त सजा दी जाएगी।
चोपड़ा में जो हुआ है, Trinamool Congress as a party और हमारा गवर्नमेंट इसको कभी सपोर्ट नहीं करता है। पुलिस सुओमोटो केस किया है, मेन एक्यूज को ऑलरेडी अरेस्ट किया है, विक्टिम को पुलिस सिक्योरिटी दिया गया है और और भी कोई इसमें इन्वॉल्व है उसको भी छोड़ा नहीं जाएगा।
और आइए सीधे चलते अपने सहयोगी सौरभ गुप्ता के पास। सौरभ, अब इस समय स्थिति कैसी है, इस मामले में जांच कितनी आगे बढ़ी है?
देखिए, जो आरोपी पकड़ा गया है, पुलिस ने जिसको गिरफ्तार किया है, उनको पाँच दिन के पुलिस हिरासत में भेजा गया है। साथ साथ पुलिस ने जो महिला के ऊपर ये आक्रमण हुआ था, जिनको बेरहमी से पीटा गया था, उनको पुलिस सुरक्षा दिए हैं और वो पुलिस प्रोटेक्शन के अंडर है। और इस पर अब राजनीतिक जो बयानबाजी है वो शुरू हो गया है। राज्यपाल ने इस विषय पर एक रिपोर्ट मांगे हैं और बीजेपी कहते हैं कि ये जो विधायक है वहाँ के आरोपी उनके करीबी है। हालाँकि आरोपी ने इस विषय पर सफाई देते हुए कहा है कि वो जो आरोपी है उन्होंने वो तृणमूल के मेंबर नहीं है और तृणमूल में उनका कोई पद नहीं है और वो पंचायत समिति का सदस्य भी नहीं है। इस बार यहाँ पे बीजेपी तृणमूल के ऊपर निशा उंगली उठा रहे तो तृणमूल ने सफाई में कहा है कि देखिए इसमें किसी को आ, कुछ आ, इस तरीके की जो घटना है इसे तृणमूल बिल्कुल टॉलरेट नहीं करते, इसलिए पुलिस ने सुओ मोटो केस ले, लेकर इस मामले में तहकीकात किया है और आरोपी को गिरफ्तार किया है। और जो विधायक है उन्होंने भी सफाई देते हुए कहा है कि देखिए गलत हुए हैं ये हम मानते हैं, लेकिन उसके बाद उन्होंने जो कहा उस विषय को लेकर बीजेपी ने एक आक्रामक भूमिका लिए हैं। और जब उन्होंने इस महिला पर असामाजिक जो काम है वो करने का आरोप लगाया, तब बीजेपी ने इस विधायक के ऊपर आरोप लगाया है और ये भी आरोप लगाया है कि वो कोई मुस्लिम राष्ट्र की बात कर रहे थे। हालाँकि विधायक ने साफ कह दिया उन्होंने ऐसे कुछ नहीं कहा है और इस विषय पर भी बीजेपी आरोप लगा रहा है विधायक पर। तो ये जो राजनीतिक बयानबाजी है इस पर चल रहा है। महिला को सुरक्षा दिया गया है, वो अब पुलिस प्रोटेक्शन में है और आरोपी को गिरफ्तार किया गया है, उनको पाँच दिन की पुलिस हिरासत में भेजा गया है।
बहुत बहुत धन्यवाद सौरभ इस मामले पर जानकारी देने के लिए। जिस तरह से भयावह वीडियो था सामने वायरल हुआ था, हर तरफ से इसकी निंदा हुई। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, तुरंत लौटते हैं।